हेलो एवरिवान वेलकम टो हेल्ज सुत्रम मेरा नाम है तेजस्वी और आज हम इस वीडियो में जानेंगे विटेमिन B12 फूर्स यानि कौन-कौन से फूर्स में विटेमिन B12 होता है नमबर वन ओर्गन मिट ओर्गन मिट उन बहतरिन खाद्य पदार्तों में से एक है जो विटेमिन B12 की कमे को पूरा कर सकता है जानोरों के जिगर और गुर्दे विशिश रूप से बेड के बच्चे में विटेमिन B12 की उच्च मात्रा होती है बेड के बच्चे का लगबग 100 ग्राम मांस का सेवन करने से विटेमिन B12 की दैनिक जरूरत का लगबग 1500 प्रतिशक हिस्सा राप्त किया जा सकता है बेड के बच्चे के मांस में अन्य जानवरों की तुन्ना में विटेमिन B12 अधिक मात्र में होता है नबर टू, बड़ी सी क्लैम्स एक प्रकार की छोटी शेल्फिश होते हैं जो पोशक तत्वन से भरपूरे इस प्रकार की मोलोस दुबले प्रोटीन का एक अच्छा स्रोंत होती है साथ ही इसमें विटेमिन B12 की उच्च मात्रा होती है जिन लोगों को vitamin B12 की कमे होती है उन्हें नियमित रूप से instinct का सेवन करना चाहिए इसके अलावा clams में anti-oxidant विभर्पूर मात्रा में होते हैं vitamin B12 की कमे को दूर करने के लिए clams के शोर्बा का भी सेवन किया चासकता है क्योंकि यह भी विटेमिन B12 की उच्च मात्रा से भरपूर होता है सारडिन एक छोटी और पोश्टिक समुद्री मचली है तार उपलब दता के अभाव के कारण यह मचली विशेश रूप से डिबबंद बेच जाती है आप चाहे तो इने ताजा भी खरीच सकते है सारडिन मचली को सुपर फूड के रूप में उपभो किया जाता है क्योंकि इनका सेवन करने से विटेमिन B12 की दैनिक जरूरत का लगबग 2 गुना हिस्दा प्राप्त किया जा सकता है इसके अलावा सारडिन मचली में ओमेगा 3 फैटी एसिड भी उच्च मातर में होता है जो कई स्वास्ते लाब दिलाने में सहायक होता है नमबर 4 टूना फिश टूना फिश में प्रोटीन, विटेमिन और खनीच पदार्तों के साथ ही अन्यक पोशक तत्व उच्च मातर में होता है इनके अलावा टूना फिश में विटेमिन B12 भी उच्च मातर में होता है विशेश रूप से मच्चली की त्वचाव के नीचे मांस पिश्यू में जिसे डार्क मसल्स के नाम से जाना जाता है अत्यूरों से पाता चलता है कि लगबग 100 ग्राम टूना मच्चली का सेवन करने से विटेमिन B12 की दैनिक जरूरत का 160 प्रतिशक ही साफ त्रापते किया जा सकता है नंबर 5 ट्राउट फिश रेंबो ट्राउट सबसे स्वास्ते मच्चली उन में से एक है यह मच्चली मुख्या रूप से मेठे पाने में होती ही जो स्वास्ते वसा और विटेमिन B का एक बढ़ास्त्रों थे ट्राउट फिश की लगबग 100 ग्राम मात्रा का सेवन करने से विटेमिन B12 की दैनिक जरूरत का लगबग 125 प्रतिशक भाग प्राप्त किया जा सकता है साथ ही इसी मात्रा में ओमेगा 3 फैटी एसिड लगबग 1300 मिलिग्राम से अधिक प्राप्त होता है नमबर 6 जिंगा जिंगा वीमान सहर में आने वाला एक प्रमुक और पोश्टिक आहारे दैनिक आहार में जिंगा की उचित मात्रा का सेवन करने से विटेमिन B12 की दैनिक दावशक तका लगबग 80 प्रतिशक भाग प्राप्त किया जा सकता है इसके अलावा जिंगा में मौजूद अन्य पोशक तत्व हमें रुदय और मस्तिक संबंदी स्वास्ते समोस्याओं से बचाने में सहायक होते है नमबर 7 साल्मन साल्मन एक समुद्री मचली जो ओमेगा 3 फैटी एसिड के उच्च स्तूतों में से एक है लेकि इन मचली में विटेमिन B की अच्छी मात्रा होती है पकी हुई साल्मन मचली लगबग 178 ग्राम मात्रा में विटेमिन B 12 की देनिंग जरुवत के आधार पर लगबग 80 प्रतिशक हिस्दा प्राप्त किया जा सकता है नमबर 8 केकडा आप अपने शरीर को विटेमिन B 12 की कमिसे बाचाने के लिए केकडा का सेवन कर सकते है केकडे की 80 ग्राम मात्रा का सेवन करने से लगबग 9.8 माइक प्रुग्राम विटेमिन B 12 प्राप्त होता है इसके अलावा अध्ययनन से ये पता चलता है कि पत्रिली और बर्फिली जगों में होने के कारण केकडों में प्रदूशन भी कम होता है नमबर 9 अंडे अंडे प्रोटीन और विटेमिन B के अच्चे स्त्रोतों में से एक है अंडे का नियमित सेवन विशेश रूप से विटेमिन B 2 और विटेमिन B 12 की कमे को दूर करता है दो अंडे का सेवन करने से विटेमिन B12 की देनिक आवशक तका लगबग 22% विटेमिन B2 और लगबग 28% तक विटेमिन B12 को प्राप्त किया जा सकता है तो आज की विडियो में इतना ही अगर आप प्रोड़क्ट खरीदना चाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है उस लिंक से प्रोड़क्ट खरीद कर हमारे चैनल को सवयोग करें ताकि हम इसी तरह महत्वपूर्ने जानकारी आप सभी तक पहुंचा सकें धन्याद विल्सक्तुछ